Hello guys, welcome to my YouTube channel pro creators. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि YouTube 14 November को करने वाला है एक बड़ा DHAMAKA. तो दोस्तों एक बड़ी अपडेट आई है जिसके बारे में आज आपको मैं बताने वाला हूं। तो कल ही YouTube की ओर से ये अपडेट आई है, तो आइए अभी जानते हैं कि ये कौन सी अपडेट है। तो दोस्तों पहुंच चुके हैं यहाँ पर कंप्यूटर स्क्रीन पर, तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जो YouTube की ओर से यहाँ पर अपडेट आई है वो मुझे मेल आई थी। तो दोस्तों अब YouTube की ओर से लॉन्च होने वाले हैं हैंडल्स। तो दोस्तों क्या है हैंडल्स, आइए उसके बारे में देखते हैं। विद एग्जांपल मैं आपको सारी चीज़ बताता हूं। तो दोस्तों जैसे पहले क्या होता था कि आपके YouTube channel का एक यूआरएल होता था जिसे आप कस्टम यूआरएल बनाते थे, ठीक है। वो आप चैनल की कस्टमाइजेशन में जाकर YouTube स्टूडियो में, तो वहाँ से आप कस्टम यूआरएल बनाते थे, ठीक है। तो वहाँ से आपका चैनल ओपन हो जाता था। लेकिन दोस्तों अब क्या होने वाला है, अब यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं हैंडल्स। तो हैंडल क्या चीज़ है, जैसे देखिए एट द रेट, जैसे मेरा चैनल है Knowledge Entertainers, तो यहाँ पर होगा at the rate knowledge entertainers, ठीक है। तो पहले जैसे क्या होता था, पहले जो यूआरएल था उसमें एट द रेट नहीं होता था, सिंपली एक पूरा यूआरएल होता था। तो दोस्तों अब दोनों में डिफरेंस क्या है, इसे बहुत जरूरी ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये बहुत ही काम की चीज़ है। मैंने वैसे ही नहीं लिखा है कि बड़ा DHAMAKA होने वाला है। तो दोस्तों इससे आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है, इसलिए पूरी डिटेल में समझना। आपने बहुत सारी अपडेट्स देखी होगी, लेकिन इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों देखिए, जैसे पहले एक पूरा यहाँ पर आपको लिंक डालना पड़ता था जिस पर जाकर कोई सर्च करता था तो आपके यहाँ पर आपका चैनल से शो होता था। लेकिन अब आप अगर सिर्फ इतना लिखेंगे कहीं पर भी, जैसे अगर आपने इंस्टाग्राम पर कोई रील डाल दी या फिर आपने YouTube पर कोई शॉर्ट्स डाल दी या फिर आपने कहीं पर भी कोई वीडियो डाली, उस पर आपने जैसे यहाँ पर एट द रेट यूजर, मतलब कि अगर मैंने लिख दिया at the rate knowledge entertainers, तो जब कोई यहाँ पर YouTube पर ऐसी सर्च करेगा तो दोस्तों मेरा चैनल फर्स्ट नंबर पर आ जाएगा। तो देखिए वो कैसे, जैसे देखिए यहाँ पर आप जैसे आपने शॉर्ट्स डाली तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं at the rate your handle, मतलब कि जो आपने हैंडल बनाया होगा। हैंडल क्या है, जैसे अगर आपने बनाया होगा अपने चैनल के नेम से, जैसे मेरा नाम है Knowledge Entertainers चैनल का, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर डाल दिया at the rate knowledge entertainers. तो दोस्तों इसे मैं चैनल का नेम भी डाल सकता हूँ। तो दोस्तों एक चीज़ और देखिए, इसमें क्या होगा, जब ये लॉन्च होगा तो YouTube क्या करेगा, पहले आपको YouTube स्टूडियो में एक नोटिफिकेशन आएगा और आपको मेल भी आएगी, ठीक है। उससे आपका जो कस्टम यूआरएल अगर आपने बनाया हुआ होगा तो, तो जैसे मान लीजिए अगर मैंने बनाया होगा Knowledge Entertainers, तो वो ऑटोमेटिकली उसी यूआरएल को वहां पर वो कस्टम को उठाकर आपका हैंडल बना देगा। तो मैंने आपको क्यों से DHAMAKA कहा, क्योंकि अगर मान लीजिए आपने किसी अपने यहाँ पर चैनल पर कम्युनिटी पोस्ट डाली, ठीक है, उसमें आपने कोई पिक्चर को एडिट किया तो उसमें आप लिख दो एट द रेट अपना यहाँ पर हैंडल, ठीक है। तो अगर कोई पिक्चर को उसको उठाएगा, स्क्रीनशॉट लेगा और अपने कहीं पर डालेगा तो वहां पर आपका हैंडल लगा रहेगा, ठीक है। और अगर उस हैंडल से आपका YouTube चैनल सर्च किया जाएगा तो दोस्तों आपका चैनल है वो यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर आएगा, अगर आपने हैंडल वो वाला लगाया होगा और आपने अपनी किसी भी इमेज में या फिर वीडियो में उसे पेस्ट किया हुआ होगा, ठीक है। तो दोस्तों पहले क्या होता था, डिफरेंस समझिए, कस्टम यूआरएल को आप डायरेक्टली ऐसे नहीं यूज कर सकते थे क्योंकि वो आपको लिंक में लिखना पड़ता था। लेकिन अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सर्च में ही जब आप अपना हैंडल डालेंगे, ठीक है, तो वहां से आपका चैनल ऑटोमेटिकली रैंक में आ जाएगा और आपकी ग्रोथ लेने के और चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों अब कुछ क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं जो यहाँ पर आपके माइंड में आ रहे होंगे इस वीडियो को देखते हुए। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले जो यहाँ पर क्वेश्चन आ रहा है कि आपका हैंडल कहाँ पर दिखेगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो आपका हैंडल है वो कुछ ही हफ्तों में, ठीक है, आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। और ये कहाँ पर दिखेगा, शॉर्ट्स टैब में, सर्च रिजल्ट्स में, कमेंट्स एंड मेंशंस में, तो वहाँ पर आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तीन जगहों पर आप इन्हें यहाँ पर youtube पर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद second question, how will I know when I can choose my handle. तो कैसे आपको पता चलेगा कि आप अपना कौन सा हैंडल चूज करेंगे, ठीक है। तो वो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे youtube स्टूडियो में आपको एक नोटिफिकेशन आएगा, उसी के साथ क्या होगा, पहले तो जब ये लॉन्च हो जाएगा कुछ हफ्तों में, ठीक है, उसके बाद आपको youtube स्टूडियो में एक नोटिफिकेशन आएगा और अगर आपने पहले ही एक पर्सनलाइज youtube यूआरएल बनाया हुआ है तो वही आपका वो हैंडल बना देगा youtube। लेकिन उसके बाद क्या होगा, आपको youtube की ओर से एक मेल भी आएगी, वहां से आप अपने हैंडल को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। टू क्वेश्चन हो गए। और थर्ड क्वेश्चन देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, why can't I choose my preferred handle, ठीक है। तो जैसे देखिए अगर आप यहाँ पर किसी हैंडल को चूज कर रहे होगे तो आप क्यों नहीं लिख पाओगे उसे। तो जैसे अगर आप जीमेल पर अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं ना, क्या उसका जो आपकी ईमेल आईडी है वो सेम नहीं हो सकती टू पर्सन्स की, ठीक है। तो यहाँ पर इसी तरीके से जो हैंडल्स हैं वो भी सेम नहीं हो सकते। अगर वो वाला हैंडल पहले किसी ने यूज कर लिया हुआ है तो दोस्तों वो हैंडल आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। लेकिन जो आपका कस्टम यूआरएल आपने बनाया होगा वो आपका प्रायोरिटी देगा यहाँ पर पहले हैंडल बनाने में। अगर आपका कैसा कोई नहीं है तो आपको यहाँ पर बनाने की ऑप्शन भी मिलेगी। अगर आप ऐसा यूनिक सा चूज कर सकते हैं अपने चैनल का नेम या कुछ, अगर आपका चैनल यूनिक नेम पर है तो आपको वो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर आपका हैंडल मिल ही जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया थर्ड क्वेश्चन। तो अब देखिए यहाँ पर जो फोर्थ क्वेश्चन हमारे सामने आता है उसका आंसर मैंने थंबनेल में ही दे दिया था। तो वो क्या है कि आपको ये हैंडल्स मिलने कब वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है starting on 14 November 2022, if you haven't yet selected a handle for your channel, YouTube will automatically assign you a handle which you can change in YouTube Studio if you would like to. तो दोस्तों देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि कुछ ही हफ्तों में आपको ये हैंडल का ऑप्शन मिल जाएगा और आप जो इसे चेंज भी कर सकते हैं वो यहाँ पर 14 November तो डेट बताई हुई है, मतलब कि इससे पहले पहले हमें हैंडल्स मिल जाएंगे या फिर 14 November तक तो हमें हैंडल मिल ही जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये वाला फीचर आपको यहाँ पर अपने youtube स्टूडियो में मिल जाएगा। तो I hope दोस्तों मैं इस अपडेट को पूरे प्रॉपर तरीके से आपको समझा सका हूं, लेकिन फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी रहती है तो आप यहां पर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपको उस पर रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों ऐसी ही और भी videos YouTube related tips and tricks आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेंगी, क्योंकि हमने चैनल का नेम रखा है प्रो क्रिएटर्स। तो दोस्तों प्रो क्रिएटर्स का क्या मतलब है, प्रोफेशनल क्रिएटर्स। तो हम हर एक यूट्यूबर को बनाने वाले हैं प्रोफेशनल। और दोस्तों एक मेरा और चैनल है जिस पर मैं टेक्निकल वीडियोस डालता हूं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इसे तो आप सब्सक्राइब कर ही लो, क्योंकि आपको यहाँ पर बहुत ही और भी ऐसी YouTube tips and tricks मिलने वाली हैं। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तो तब तक के लिए गुड बाय।